काली गर्दन, काली कोहनियाँ, काले घुटने और काले नकल्स, ये सारी चीज़ें कंटेजियस तो नहीं है, मतलब कि फैलती नहीं है, लेकिन ये आपके बारे में गलत धारणा फैला सकती है कि या तो आप अपने हाइजीनिक कंडीशंस का ख्याल नहीं रखते हैं या फिर आप अपनी हेल्थ के लिए बहुत केयरलेस हैं। दोनों ही सिनेरियोज आपके बारे में बात की जाए तो इतने प्लेजेंट तो डेफिनेटली नहीं है। तो क्या किया जाए? आज मैं आपके साथ एक बहुत ही आसान तरीका शेयर कर रही हूँ जिसको अगर आप एग्जैक्टली ऐसे ही फॉलो करते हैं तो विद इन फ्यू वीक्स आप देखेंगे कि आपकी जो स्किन है ये लाइटन हो रही है, वो जो वेलवेटी थिक कोटिंग आपकी गर्दन पर आ चुकी है, वो जो dead skin हो चुकी है, बिल्कुल कड़क हो चुकी है आपकी स्किन जिस जगह पर, वो सबसाइड हो रही है, स्किन लाइटन हो रही है, सॉफ्टन हो रही है और अपने नेचुरल स्टेट में आ रही है। वैसे तो ये आपकी इतनी लंबे समय की मेहनत है कि इस पर पानी फेरना इतना आसान नहीं होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको रूट कॉज बताऊंगी जिसको समझकर अगर आप इसको करेंगे तो I can assure you कि आपको विजिबल चेंज अपनी स्किन में दिखेंगे within a very short span. तो ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए और फिर एग्जीक्यूट कीजिए, क्योंकि ये अंडरलाइंग हेल्थ फैक्टर भी हो सकता है जिसको मैं ब्रीफली टच करूंगी। तो आइए जानते हैं what all needs to be done. नमस्कार और स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल preity prerna पर। आज जिस इंफॉर्मेटिव टॉपिक पर हम बात करने के लिए आए हैं वो है darkened areas of your body, यानी कि अगर आपकी गर्दन पर कालापन है, आपकी बॉडी में कहीं पर भी कालापन है, तो आप इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं, क्या-क्या रीज़न हो सकते हैं जिनसे हम अज्ञात होते हैं, हमें पता नहीं होता कि अच्छा ये भी रीज़न हो सकता है, वो मैं डिस्कस करूंगी ताकि आप उसके बारे में मंथन कर सकें, सोच सकें और उसके टुवर्ड्स काम कर सकें। सबसे पहला रीज़न हेल्थ इशू हो सकता है। अगर आपको ओबेसिटी है, यानी कि आप काफ़ी ज़्यादा, अ, ओवरवेट हैं, या फिर अगर आपको हाइपोथायरॉयडिज्म है, तो इन दोनों कंडीशन में आपको एक नाइग्रिकन करके एक परेशानी हो जाती है जिसमें एक वेलवेटी टेक्सचर की स्किन आपकी गर्दन पर आ जाती है। रातों रात ये चीज़ हो सकती है, जी हाँ, क्योंकि हार्मोन बेस्ड ये चेंजेस होते हैं, तो ये आपको कभी भी हो सकते हैं। आप कई बार सोचते हैं कि अरे ये तो वो वाली परेशानी है, you know, uh, unhygienic conditions के आप रगड़ते रहते हैं पर वो जाता नहीं है। It is because of those things. तो इन चीज़ों के लिए ओबेसिटी या हाइपोथायरॉयडिज्म अगर आपको है तो मेडिकेशन अगर आप लेते हैं तो वो लीजिए। ओबीज हैं तो प्लीज़ वर्कआउट कीजिए। जैसे जैसे आप अपना वेट लूज करेंगे, अपने हेल्दी वेट को अचीव करेंगे, ये परेशानी खुद ब खुद गायब हो जाएगी, कोई रेमेडियल एक्शन आपको करने की आवश्यकता ही नहीं पड़ेगी। अगर ये आपकी dead skin के accumulation की वजह से हुई है, जो कि मेजरली तब होता है जब आप अपनी स्किन को एक्सफोलिएट नहीं करते हैं। एक्सफोलिएशन का मतलब सिर्फ स्क्रबिंग नहीं होता है। अगर आप अपनी स्किन को एक जेंटल क्लेंजर के साथ हल्के हल्के हाथों से once in a while clean नहीं करते हैं तो dead skin वहाँ एक्यूमुलेट होती रहती है, होती रहती है, होती रहती है, जब तक कि वो एक ऐसा रूप ना ले ले कि आप उसको किसी भी फिजिकल चीज़ से नहीं हटा सकते हैं। जी हाँ, इसीलिए प्लीज़ हफ्ते में एक बार एटलीस्ट अपनी स्किन को एक्सफोलिएट कीजिए। अगर आपको सोराइसिस या एक्जिमा जैसी परेशानी शरीर पर है, स्किन पर है, तो भी ये चीज़ें एक्यूमुलेट हो सकती हैं। अगर आपको कोई चोट लगी थी, कोई इंजरी हुई थी, तो उसका एक निशान हो जाता है काले रंग का, उसको अगर हम सोचते हैं अरे तो उसका निशान है, उस पर ध्यान ना दिया जाए, तो वहाँ पर भी ये परेशानी एक्यूमुलेट हो सकती है। अगर आप फीमेल हैं तो पोस्ट प्रेगनेंसी, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी आपको ये जो पिगमेंटेशन होता है जिसको आप फिक्स नहीं करते हैं, धीरे धीरे ये भी डार्कनिंग की ओर जा सकता है और मेलाज्मा बन सकता है। अगर आप बर्थ कंट्रोल पिल्स लेते हैं तो भी ऐसे साइड इफेक्ट्स देखने के लिए मिलते हैं। तो ये तो हो गए सारे के सारे वो फैक्टर्स जिनकी वजह से आपको Dark Neck या डार्कनेस इन द बॉडी होती है। तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप इन सभी चीज़ों के बारे में पढ़ें और समझें कि कैसे आप इनको रिवर्स कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें अवॉइड कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। ये आपको बहुत हेल्प करेगा। अब मैं आप सभी के साथ एक बहुत ही आसान सा फाइव स्टेप प्रोसेस शेयर कर रही हूँ जो कि हर कोई अपने लिए ट्राई कर सकता है। आपके डार्कनेस ऑन द बॉडी का कोई भी रीज़न क्यों ना हो, आप इसको फॉलो कर सकते हैं। इसके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, इसलिए बच्चे, बड़े, बूढ़े सब इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो प्लीज़ एक पैच टेस्ट लीजिएगा, अनिवार्य है, और इत्मीनान करने के बाद बहुत ही फ्री माइंड के साथ आप इसको ट्राई कीजिएगा। Be positive about the ingredients, पढ़िए इनके बारे में और फिर देखिए क्या मैजिक ये आपके लिए करते हैं। सबसे पहला स्टेप है, जो भी स्किन एरिया आपका डार्कन्ड है उसको आपको क्लीन करना है। हम तो रोज़ नहाते हैं, हम तो अच्छे से साफ करते हैं, लेकिन हम रेमेडी कर रहे हैं तो रेमेडियल एक्शन के तहत प्लीज़ उस जगह पर ज़्यादा फोकस कीजिए। आपका अटेंशन अगर वहाँ पर कंप्लीटली होगा ना, फोकस्ड वे में काम करेंगे तो आधी परेशानी तो वैसे ही ठीक होनी स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि आपकी नीयत बन चुकी है उसे फिक्स करने की। So please be positive about जो भी आप कर रहे हैं। स्टेप नंबर वन, क्लेंजिंग के लिए प्लीज़ मेक श्योर कि आप बेसन का ही इस्तेमाल करें। मुझे पता है आपके पास फेस वॉश है, बॉडी वॉश है, बहुत सारे क्लेंजर्स है, लेकिन यहाँ पर हम चाहते हैं कुछ ऐसा जिसमें कोई प्रिजर्वेटिव ना हो, कुछ बहुत ही सिंपल जो कि आपकी स्किन को बिना परेशान किए आसानी से एक्सफोलिएट कर सकता है। और बेसन से बढ़िया कोई विकल्प है ही नहीं, ये क्लेंजिंग भी करता है और एक्सफोलिएशन भी करता है, तो टू इन वन प्रोसेस आपको यहाँ मिल रहा है। क्योंकि गर्दन पर डेमॉन्स्ट्रेट कर पाना आसान नहीं है, इसीलिए मैं अपने कोहनी पर करके दिखा रही हूँ। तो आपको जहाँ पर भी परेशानी है वहाँ पर आप ये सारे के सारे प्रोसेस कर सकते हैं। तो बेसन लीजिए, हल्का सा डाइल्यूट कीजिए और अच्छे से उस जगह को एक्सफोलिएट कीजिए। हमें बहुत मेहनत नहीं करनी है, घिसाई नहीं करनी है, इट्स जस्ट जेंटल एक्सफोलिएशन कि उसके ऊपर जितना भी एक्यूमुलेटेड पार्ट है वो धीरे धीरे हट सके, राइट। फर्स्ट एप्लीकेशन में आपको विजिबल चेंज नहीं दिखेगा, लेकिन येस आपने उस जगह को you know fix करना स्टार्ट कर दिया है, तो be positive and be happy about it, right. Step number two के लिए आपको एक मास्क यहाँ पर लगाना है जो कि एक्चुअल काम करेगा, इस स्किन को you know break down करना स्टार्ट करेगा जो बिल्कुल अकड़ चुकी है, टाइट हो चुकी है या फिर बहुत ज़्यादा अलग टेक्सचर की हो चुकी है आपकी नॉर्मल स्किन से। डार्क स्किन को फिक्स करने के लिए जो रेमेडियल मास्क हम यहाँ प्रिपेयर कर रहे हैं, इसके लिए सबसे पहला इंग्रेडिएंट जो आपको चाहिए वो है ओट्स पाउडर। आपके घर में प्लेन ओट्स हैं, इसको मिक्सी में पीस लीजिए, आपका ओट्स पाउडर बनकर रेडी हो चुका है। यहाँ पर मैंने लिया है एक चम्मच ओट्स पाउडर। आप कहाँ पर इसको इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी बॉडी में, कितना एरिया है, उस हिसाब से आप क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं डेमोन्स्ट्रेशन पर्पस के लिए सिर्फ अपनी कोहनियों पर करके दिखा रही हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ एक चम्मच ओट्स पाउडर लिया है। ओट्स के अंदर इतने सारे एंटीऑक्सीडेंट।
प्रॉपर्टीज होती हैं that I really can not put it in words. मैं सभी लोगों को कहना चाहूँगी कि मेरी बातों पर बिल्कुल विश्वास मत कीजिए। एक बार ओट्स पाउडर को सिर्फ प्लेन अपनी स्किन पर लगा के देखिए, आप देखेंगे कि इसका टेक्सचर बिल्कुल डिफरेंट है। जो लोग सिर्फ वीडियोस देखते हैं वही सोचते हैं कि अच्छा ओट्स का पाउडर ना आटे की तरह होता होगा। बिल्कुल आटे की तरह नहीं होता। ओट्स का पाउडर एक यूनिक कंसिस्टेंसी है, जैसी आपकी स्किन पर लगता है चिपक जाता है, और जब आप इसको हटाते हैं ना, ये इतना हाइड्रेशन आपकी स्किन को देकर जाता है कि आप हैरान रह जाएंगे। इसीलिए एक्सपीरियंस करके देखिएगा इस मैजिक को फॉर श्योर। दूसरा इंग्रेडिएंट जो यहाँ पर आपको चाहिए वो है एक बड़ा चम्मच कर्ड यानी कि दही। अगर आपके पास योगर्ट है तो आप वो भी ले सकते हैं, लेकिन उसे डाइल्यूट करना थोड़ा सा मुश्किल होगा, इसीलिए दही प्रेफरेबली आप ले सकते हैं। दही के अंदर होता है लैक्टिक एसिड। आजकल ये सारे के सारे एसिड मार्केट में you know isolated form में मिल रहे हैं और हम सब खरीद रहे हैं। सात सौ, आठ सौ, नौ सौ रुपये के ये एसिड्स हैं। प्लीज़ एक बार इसको ट्राई करके देखिए। ये इतना माइल्ड एसिड होता है कि स्किन पर मौजूद हर बैक्टीरिया को किल कर देता है, एक्ने इश्यूज को फिक्स कर देता है। आपकी स्किन पर कोई भी परेशानी कितनी भी लंबी क्यों ना हो, ये उसको सही करने की क्षमता रखता है। तीसरा ingredient which is most important dark skin के लिए, क्योंकि आपके मेलानिन को फिक्स करता है, पिगमेंटेशन को एड्रेस करता है, स्किन को लाइटन करता है, and that is one tablespoon of soya sauce. Soya sauce वो चाउमीन वाली, जी हाँ वही वाली सोया सॉस। देखिए सोया सॉस के अंदर नेचुरली कोजिक एसिड होता है। Please go and read about it. Kojic acid हम लोग खरीद, मैंने बोला ना ये सारे के सारे एसिड्स आइसोलेटेड फॉर्म में हम खरीद रहे हैं जाके, इतने एक्सपेंसिव, जो कि हमें यहाँ नेचुरली मिल जाता है। हाउएवर सोया सॉस जो हम यहाँ यूज़ कर रहे हैं मार्केट से लेकर आए हैं, इसमें प्रिजर्वेटिव्स होते हैं, लेकिन मैंने खुद ट्राई किया है तो इसीलिए मैं आपको बोल पा रही हूँ कि ऐसा कोई प्रिजर्वेटिव या ऐसा कोई इंग्रेडिएंट मुझे फील नहीं हुआ जो कि स्किन को हार्श you know परेशान कर रहा हो या रिजल्ट्स नहीं दे पाया हो वो कोजिक एसिड हमारे लिए। तो अगर आपको डाउट है तो आप प्लीज़ सोया सॉस कोई अच्छी ब्रांड का लीजिए जिसमें इंग्रेडिएंट्स मिनिमम हो और आपको अच्छे रिजल्ट्स मिले। तो सोया सॉस हमारी चाइनीज़ क्विजीन को तो टेस्टी बनाता ही है, लेकिन साथ ही साथ ये आपकी स्किन पर मौजूद जो सन डैमेज हो जाता है, जो फोटो एजिंग होती है, सन की वजह से जो साइंस ऑफ एजिंग आते हैं, उनको भी एड्रेस करता है। जी हाँ, कि यहाँ पर जो मेलानिन प्रोडक्शन हो रखा है, जो डार्कनिंग ऑलरेडी हो चुकी है, उसको रिवर्स करने के लिए हम यहाँ सोया यूज़ कर रहे हैं। तीनों ही इंग्रेडिएंट्स को आप अच्छे से मिक्स कर लीजिए, बिल्कुल एक साथ कर लीजिए। अगर आप चाहते हैं कि ये और स्ट्रॉन्ग हो जाए तो इसमें आपको विटामिन सी भी लेना है, जिसके लिए आप यहाँ पर orange peel powder, lemon peel powder या फिर साक्षात नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। I am sure बहुत सारे लोग नींबू के लिए कंफर्टेबल नहीं हैं, बहुत सारे लोग लिखते हैं we are not comfortable, just skip it. लेकिन यकीन मानिए ये आपकी जो एडमेंट स्किन हो चुकी है ना यहाँ पर जिद्दी वाली, उसको फिक्स करने के लिए बहुत अच्छा है। इसीलिए मैंने यहाँ पर हाफ अ लेमन का जूस लिया है। आप प्लीज़ सूट योर सेल्फ, आप लेमन पील पाउडर या ऑरेंज पील पाउडर ले सकते हैं। लेमन जूस का एक्टिव इंग्रेडिएंट बहुत देर तक सस्टेन नहीं कर पाता है, वो ऑक्सीडाइज हो जाता है, इसीलिए आप लास्ट में इसको ऐड कीजिए, मिक्स करके एक थिक पेस्ट बना लीजिए और इस पेस्ट को अपने अफेक्टेड एरिया में अच्छे से एक थिक कोटिंग लगा लीजिए। जब आप इसको थिक कोट करेंगे तो जो ओट्स हैं वो लिटरली आपकी स्किन पर चिपक जाएंगे, हाइड्रेशन देंगे, सोई सॉस अपना काम करेगा, लैक्टिक एसिड अपना काम करेगा एंड बिलीव मी जो रेमेडियल एक्शन है वो आपकी स्किन पर स्टार्ट हो जाएगा इमीडिएटली। दिखेगा नहीं ऑब्वियसली फर्स्ट एप्लीकेशन के बाद, लेकिन अगर आप इसको रेगुलरली करेंगे तो आपको दिखेगा भी कि वहाँ पर जो स्किन है वो टूटनी, स्किन टूटने का मतलब है कि जहाँ जो एडमेंट हो जाती है, सख्त हो जाती है स्किन, वो ब्रेक होनी स्टार्ट हो जाती है और धीरे धीरे आपको दिखेगा कि वो एरिया बेटर ऑफ हो रहा है आपकी बाकी की स्किन की तरह। Step number three, clean that area and put a toner. अब जिस टोनर के लिए आप कंफर्टेबल हैं, कोई नहीं है तो आप रोज वाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, अदरवाइज एक बहुत अच्छा स्किन ब्राइटनिंग टोनर लीजिए जो आप अपनी स्किन के लिए यूज़ करते हैं, वो लीजिए कॉटन में और अच्छे से वहाँ टोनिंग कीजिए। वहाँ की स्किन इतनी ज़िद्दी है ना कि पेनिट्रेट होने ही नहीं देगी चीज़ों को, इसीलिए वहाँ पे आप लगा के रखेंगे ताकि you know वो ज़िद्दी स्किन को पता चले कि वी आर ऑल्सो वेरी ज़िद्दी। आप उस पर लगा के रखिए, उसको सॉफ्टन होने दीजिए। अच्छे से टोन करने के बाद स्टेप नंबर फोर, मॉइस्चराइजेशन। जो आपके पास मॉइस्चराइजर अवेलेबल है, चेक कीजिए, अगर हाइलुरोनिक एसिड वाला है तो बहुत ही बढ़िया, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा एक्सट्रीम मॉइस्चर देता है। वो आप यहाँ पर लगाइए, अच्छे से मसाज कीजिए। नो आलस, हाँ आलस की वजह से ये परेशानी हो गई है, इसलिए प्लीज़ मेक श्योर कि आप अच्छे से इसको मॉइस्चराइज करें बहुत देर तक, मतलब थोड़ा थिक मॉइस्चराइज करके छोड़ दीजिए, स्किन को ड्रिंक करने दीजिए, है ना। थोड़ा सा परेशान है वहाँ स्किन, टाइम लगेगा लेकिन फिर भी थोड़ा सा समय लीजिए और मॉइस्चराइज करके छोड़ दीजिए। Post fifteen twenty half an hour जितना आप कंफर्टेबल हैं। इसके बाद आप इस पर सनस्क्रीन लगाएंगे। व्हाट, घुटनों पे सनस्क्रीन? जी हाँ, घुटनों पे सनस्क्रीन, elbows पे सनस्क्रीन, नेक पर सनस्क्रीन। देखिए सन डैमेज एक्चुअली जो भी परेशानी ऑलरेडी हो रही होती है ना, यहाँ पर मान लीजिए दस परसेंट पिगमेंटेशन होना था, सन उसको खींच के एट्टी परसेंट कर देता है, ठीक है। तो हम उस चीज़ को अवॉइड कर रहे हैं, सनस्क्रीन लगा रहे हैं ताकि सन डैमेज जो हो, हो सकता है, एग्जैजरेट कर सकता है या करता है, उसको हम रोक दें। Very simple. तो सनस्क्रीनिंग के बाद आपका ये प्रोसेस खत्म होता है। फर्स्ट एप्लीकेशन के बाद आपको स्किन सिर्फ सॉफ्ट लगेगी, कलर में कोई चेंज नहीं आएगा। सेकेंड एप्लीकेशन के बाद भी आपको लगेगा अरे फर्स्ट की तरह ही है, थर्ड में भी लगेगा शायद ऐसा ही कुछ है, और फोर्थ में आकर आप बोलेंगे कि अरे कुछ नहीं हो रहा, सब बेकार है। बस उसी के ऊपर विजय प्राप्त करनी है, करते रहिए, करत करत अभ्यास से सब कुछ ठीक हो जाता है। तो प्लीज़ मेक श्योर कि आप इसको regularly at least fifteen days try कीजिए to see before and after for yourself. Before click करके रख दो, पंद्रह दिन लगातार करो और फिर देखो लगातार vitamin C lemon on the skin. देखिए जो एडमेंट स्किन है ना, आप देखेंगे वो इतनी ढीठ है ना, उसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन जब आप इसको रेगुलरली इसके पीछे पड़ जाएंगे ना, that's when you will see कि हाँ कुछ चेंजेस आ रहे हैं।
प्लीज़ मेक श्योर कि जो चीज़ें आप करते हैं कि टेबल पे कोनियाँ लगा के बैठना या you know something of that sort, घुटने नीचे लगाना ज़मीन पे, ये सब चीज़ें ना करें जब आप ये रेमेडियल एक्शन कर रहे हैं। उस स्किन को स्पेस दीजिए, समय दीजिए, वो अपने आप को फिक्स करेगा। Be patient and see for yourself what magic is happening with you. ये नेचुरल चीज़ें हैं, थोड़ा सा समय लेती हैं पर डेफिनेटली रिजल्ट देती हैं with zero side effects. So do give it a try. आशा करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कर दीजिए। I see you in the next one with something magical for your hair, skin and health. तब तक के लिए खुश रहिए और preity prerna के सभी चैनल से जुड़े रहिए। Lots of love.